Hello friends, welcome to my channel. मैं स्मिता और आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक बहुत ही डिलीशियस pizza ki recipe जो instant cheese burst pizza है। और इसके लिए हमें कोई डो प्रिपेयर नहीं करना, ना कोई वेटिंग टाइम है, जस्ट आपको ब्रेड के साथ इसे रेडी करना है और ये बहुत ही डिलीशियस बनता है। होप आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आएगी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपना फीडबैक शेयर करना नहीं भूलें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ नोटिफिकेशन बेल के साथ सब्सक्राइब करें ताकि जब भी मैं कोई रेसिपी डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए शुरू करते हैं बच्चों का फेवरेट पिज़्ज़ा बनाना। ये एक instant cheese burst pizza है, तो इसके लिए हमें कोई डो प्रिपरेशन नहीं करनी है। तो जो बेस बनेगा वो ब्रेड से बनेगा। तो मैंने एट स्लाइस ब्रेड की ली है एक पिज़्ज़ा को बनाने के लिए और यहाँ पे लिया है mozzarella cheese. तो ये आप जितना पसंद करते हैं उतना ले सकते हैं। थोड़ा सा नमक, pizza sauce लिया है चार पाँच चम्मच, थोड़ा सा ऑलिव, थोड़े से कैप्सिकम ली हैं और थोड़े से अनियन। ये आप टॉपिंग के लिए जो भी डालना चाहें वो वेजिटेबल ऐड कर सकते हैं। तीन स्लाइस मैंने चीज़ की ली हैं, ऑरिगेनो एंड chilli flakes. तो सबसे पहले जो ब्रेड स्लाइसेस हमारे पास हैं उसकी हम साइड्स कट करेंगे। इसी से हम बेस रेडी करेंगे। तो फोर स्लाइसेस एक लेयर में और फोर स्लाइसेस एक लेयर में इसकी लगेंगी। तो यहाँ पर इसकी साइड्स को कट कर लेंगे ताकि एक अच्छा सा बेस हमारा रेडी हो उससे। तो इस तरह से मैंने ये स्लाइसेस कट कर रही हूँ इसके। और इसी तरह आप सारी ब्रेड की स्लाइसेस को कट कर लीजिए। तो ये हमारे पास चार स्लाइसेस रेडी हो गई हैं, बाकी की भी हम इसी तरह से कर लेंगे। और यहाँ पर जो ये कॉर्नर्स निकलते हैं ब्रेड के, इनको आप या तो ब्रेड क्रम बना लीजिए इनके, या फिर गार्लिक ब्रेड। तो बहुत अच्छी रेसिपी बन जाती है गार्लिक ब्रेड की और ये वेस्ट भी नहीं जाती। तो यहाँ पर जो मैंने स्लाइसेस ली थी सारी मैंने आउटर जो लेयर है वो कट कर दी है। और अब मैं यहाँ पर दो स्लाइसेस को इस तरह से रख रही हूँ। तो यहाँ पर ये रखते हुए आप ध्यान रखें जो साइड बाहर की थी उसे बाहर की तरफ ही रखें क्योंकि वो थोड़ी सी हार्ड होती है। और जहाँ से सॉफ्ट है दोनों पोर्शन उनको एक साथ रख के, एक के ऊपर एक रख के हल्का सा मैंने लगाया है पानी और इनको आपस में इस तरह से बेलन की मदद से मैं रोल कर रही हूँ ताकि ये आपस में चिपक जाए। क्योंकि हमने एक बड़े साइज़ का पिज़्ज़ा रेडी करना है तो उसके लिए छोटी छोटी ब्रेड से हम एक बेस रेडी करेंगे।
और अब ऊपर की तरफ भी इसी तरह मैंने पानी लगा दिया एक साइड में, और उसको भी एक के ऊपर एक ब्रेड का जो कॉर्नर है उनको मिलाते हुए रखेंगे। जहाँ से भी ब्रेड आपस में मिल रही हैं उनको एक के ऊपर एक रखेंगे। इस तरह से आप देख सकते हैं वीडियो में मैं किस तरह से कर रही हूँ। और जहाँ पे आपने जोड़ना है वहाँ पे आप हल्का सा पानी का हाथ लगाएं, बहुत ज़्यादा पानी भी नहीं लगाएं, अदरवाइज़ वो फिर बेलन में चिपकने लगता है। तो आप इसको इस तरह से प्रेस कर दें तो ये ब्रेड पानी की वजह से आपस में चिपक जाती हैं। तो एक अच्छी सी लेयर रेडी हो जाएगी। और थोड़ा सा पानी ब्रेड पर लगा के इसको अच्छे से पतला सा बेल लेंगे। जो इसकी फर्मनेस है उसको कम कर देंगे, थोड़ा सा फ्लैट इसे कर देंगे। तो दूसरी लेयर भी मैंने इसी तरह कर ली थी। और सॉरी, यहाँ पर एक क्लिप मिस हो गई है। तो यहाँ पर मैंने ये चीज़ स्लाइस इस तरह से अरेंज की है। तो तीन चीज़ स्लाइस मैंने इसमें लगाई हैं, दो मैंने पूरी लगाई है और एक को मैंने कट करके लगाया है। तो जो एक और लेयर मैंने इस तरह की बनाई है ब्रेड की, उसको मैं फर्स्ट लेयर के ऊपर इस तरह से लगा दूंगी और बीच में आएगी इसमें चीज़ की लेयर। तो चीज़ की लेयर हमने बीच में डाल दी है जो चीज़ स्लाइस है। और अब इसको अच्छे से प्रेस कर लेंगे। और अब हल्का हल्का पानी आप कॉर्नर्स पे भी लगा सकते हो जहाँ से ये आपस में जुड़ रही हैं, ताकि वो खुले नहीं और चीज़ मेल्ट होके बाहर नहीं आए। तो यहाँ पे इस तरह से इन्हें अरेंज कर लिया है। और जब इस तरह का पिज़्ज़ा वगैरह आप कुछ बना रहे हो घर पे और बच्चों का वो फेवरेट है, तो इस तरह की मिस्टेक अक्सर हो जाती हैं, क्योंकि वो सारे टाइम आपके साथ ही खड़े होते हैं कि कब ये रेडी होगा। तो इस वजह से एक क्लिप मेरी मिस हो गई। यहाँ पर मैंने चारों तरफ से भी इसे अच्छे से सेट कर दिया है। और अब हम लेंगे पिज़्ज़ा सॉस और इसको पूरे स्लाइस के ऊपर अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। तो ये इस तरह से पिज़्ज़ा सॉस के ऊपर स्प्रेड कर देंगे। और ये मैंने homemadepizza सॉस इसके ऊपर स्प्रेड की है। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहते हैं आप कि मैं आपके साथ शेयर करूं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगी। तो इसको जितना भी आप इसको कवर कर सकते हैं उतना अच्छा से पिज़्ज़ा सॉस से कवर कर लीजिए, क्योंकि मैंने इसमें ऑरिगेनो, चिली फ्लेक्स जितने भी herbs होते हैं वो अच्छे से इसमें डाले हुए हैं, तो एक अच्छा सा फ्लेवर आ जाएगा। और अब यहाँ पर मैं वेजिटेबल्स अरेंज कर रही हूँ उसके ऊपर। तो जो भी वेजिटेबल आपके बच्चे खाते हैं, जो आप उन्हें खिलाना चाहते हैं, वो आप इस तरह से अरेंज कर दीजिए इसके ऊपर, क्योंकि पिज़्ज़ा में बच्चे हर वेजिटेबल फिनिश कर देते हैं। तो यहाँ पर इस तरह से ये वेजिटेबल्स को मैंने अरेंज कर दिया है।
और अब इसके ऊपर हम डालेंगे चीज़। तो यहाँ पर ये ग्रेटेड mozzarella cheese है, इसको जनरस क्वांटिटी में ऊपर से डालिएगा क्योंकि पिज़्ज़ा के ऊपर चीज़ नहीं हो तो मज़ा नहीं आता। तो यहाँ पर काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में मैं इसमें चीज़ डाल रही हूँ। और आपको इस टाइम लग रहा होगा कि जब मैंने चीज़ डाल के ये वेजिटेबल कवर ही करनी थी तो फिर मैंने नीचे लेयर क्यों लगाई। हम मम्मीज़ ऐसी ही होती हैं क्योंकि अगर हमने डबल लेयर चीज़ खिलानी है तो डबल लेयर वेजिटेबल भी बच्चों को खिलानी ज़रूरी है। तो इस तरह से एक लेयर इसके नीचे छुप गई है और दूसरी लेयर मैं फिर से अरेंज कर रही हूँ जो ऊपर से विजिबल होगी। तो यहाँ पर इस तरह से मैंने ये सारी वेजिटेबल्स ऊपर से दोबारा से अरेंज कर दी हैं। तो इस तरह से जो भी चीज़ें बच्चे खाते हैं और जिस भी पैटर्न में आप लगाना चाहें वो आप लगा सकते। तो यहाँ पर ये अनियन कैप्सिकम जो कलरफुल कैप्सिकम है वो मैंने अरेंज कर दी है। तो एक रैंडम पैटर्न में मैंने इन्हें लगा दिया है, ये देखने में खूबसूरत लगे। और जब ये वेजिटेबल लग जाएंगी तो इसके ऊपर मैंने थोड़े से ऑलिव लिए हैं, ब्लैक ऑलिव, ये इस तरह से लगा देंगे तो ये बहुत ही अच्छा लगता है इसमें कलर, और काफ़ी उभर के आते हैं ये कैप्सिकम के ऑलिव के कलर। तो ये पिज़्ज़ा के ऊपर वैसे भी बहुत अच्छे लगते हैं। तो यहाँ पे इस तरह से ये पिज़्ज़ा रेडी हो गया है। तो इसके ऊपर आप हल्का सा नमक स्प्रिंकल कर सकते हैं। वैसे तो सॉस में काफ़ी नमक होता है क्योंकि इसे प्रिजर्व करने के लिए नमक थोड़ा तेज़ ही डालते हैं, फिर भी मैं इसमें चुटकी भर नमक डाल रही हूँ। आपको ज़रूरत लगे तो आप डालें, अदरवाइज़ आप स्किप कर सकते हैं। चीज़ में भी क्योंकि सॉल्ट होता है थोड़ा बहुत। और अब इसमें ऊपर से हम डाल देंगे ऑरिगेनो और chilli flakes थोड़ा सा, ताकि फ्लेवर और ऊपर से भी अच्छा सा आए। और इस पिज़्ज़ा को आप पैन पे भी सेक सकते हैं या फिर माइक्रोवेव में या ओवन में, जहाँ भी आप चाहें बेक कर सकते हैं इसको। और इससे नीचे जो लेयर है वो बहुत अच्छे से क्रिस्प हो जाए। अगर तवे पे आप कर रहे हैं तो उस नीचे हल्का सा बटर लगा के फिर इसको सेक लें। मैं यहाँ पर इसे ओवन में कर रही हूँ, तो यहाँ पर मैंने ओवन की ट्रे में इसे रख दिया है। और ओवन को मैंने पहले से प्रीहीट कर लिया था एक सौ अस्सी डिग्री पे, और इसे जस्ट टेन मिनट के लिए मैं रखूँगी, टू मिनट प्री हीटिंग के लिए, और एट मिनट में ये रेडी हो जाएगा। एक सौ अस्सी डिग्री पे मैंने इसे लगाया है। ट्रे को मैं यहाँ पर सेकंड सेल्फ में रख रही हूँ ताकि बहुत हल्की हल्की हीट में ये चीज़ मेल्ट हो, क्योंकि यहाँ पर चीज़ डबल लेयर में है, ब्रेड के बीच में भी चीज़ है तो वो भी मेल्ट होनी चाहिए। अगर ऊपर की चीज़ जल्दी मेल्ट हो जाएगी तो बीच की जो चीज़ है वो मेल्ट होना बाकी रह जाएगा और वो हल्की सी कच्ची सी रह जाएगी और जो ब्रेड है वो भी क्रंची नहीं रहेगी। तो यहाँ पर सेकंड सेल्फ पे ये बहुत इजीली मेल्ट हो भी जाएगी और जो ब्रेड है वो भी क्रंची रहेगी, साथ में जो सेंटर पे चीज़ है वो भी प्रॉपरली मेल्ट हो जाएगी।
तो टेन मिनट हो चुके हैं और ये ब्रेड आप देख सकते हैं साइड में इसका क्रंच और चीज़ भी बहुत अच्छे से मेल्ट हुआ है, बिल्कुल बर्न नहीं हुई है। बहुत अच्छा सा जो एक प्रॉपर मेल्ट होती है उस तरह से ये चीज़ मेल्ट हो गई है। आप चाहें तो हल्का सा ब्राउन कर सकते हैं ऊपर से चीज़ को, तो आप दो मिनट और रख लीजिए इस तरह से। और अब मैं इसको यहाँ पर ट्रे में ही कट करके आपको दिखा रही हूँ कितना बढ़िया ये पिज़्ज़ा रेडी हुआ है। और आप साइड से देख सकते हैं कितना क्रंची है, इसका बेस भी इसी तरह से क्रंची है। तो यहाँ पर ये पीस कट कर लिया है मैंने और आप देख सकते हैं अंदर वाली चीज़ भी बहुत अच्छे से मेल्ट हुई है और बहुत ही टेम्पटिंग इस टाइम लग रहा है। तो प्लेट में तो कोई सर्व इसे करने नहीं देगा, जस्ट ऐसे ही मैं इसकी पिक क्लिक कर रही हूँ और आपके साथ शेयर कर रही हूँ। होप आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। तो आप इस तरह से छोटी छोटी स्टिक्स में इसे कट कर लीजिए या फिर आप इसे ट्रायंगुलर शेप में कट कर सकते हैं। तो जिस तरह भी आप पसंद करते हैं उस तरह से कट करके इसे सर्व कर सकते हैं। और ये बहुत ही डिलीशियस बना है, ब्रेड भी बहुत अच्छे से क्रिस्पी हुई है और बहुत अच्छा कलर कॉम्बिनेशन आया है। तो आप ये रेसिपी ट्राई कर सकते हैं और अपना फीडबैक शेयर कर सकते हैं मेरे साथ। ये संडे के लिए बहुत अच्छी ट्रीट हो सकती है। कई बार तो हम बाहर जाके पिज़्ज़ा बच्चों को खिला ही लाते हैं, बट जिस टाइम नहीं जा सकते तो आप घर पे इस तरह से बना सकते हैं और बच्चों के लिए घर पर ही एक बढ़िया सी ट्रीट रेडी। होप आपको ये रेसिपी पसंद आई हो। मिलती हूँ किसी और नई इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye, thank you, thanks for watching.